हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं ममतेश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Teaching by Rojgar with Ankit में। तो सभी मेरे प्यारे साथी बताएंगे आप लोग कैसे हैं। उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत ही शानदार और ज़बरदस्त जिंदाबाद एकदम गजब होंगे। तो प्यारे साथियों, जिस चीज़ का इंतज़ार आप लोगों को बहुत दिन से था कि सर हम लोगों के लिए भी कुछ सोचिए, हालांकि आप लोगों को प्यारे बच्चों हम लोगों की तरफ से पूरी सपोर्ट है। जैसे ही आप लोगों के बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम के 2024 के आप लोगों के जो आवेदन शुरू हो गए थे, यानी कि 10 फरवरी से आप लोगों के आवेदन शुरू हुए थे, लेकिन प्यारे वीर आपकी जो लास्ट डेट थी वो थी आप लोगों की 10 मार्च। लेकिन बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी ने एक पत्र जारी किया जिसके कारण इसकी आवेदन कम होने के कारण, बीएड में आवेदन कम होने के कारण प्यारे बच्चों उसकी जो लास्ट डेट थी उसको संशोधन कर और बढ़ाया गया, वो आप लोगों की 7 अप्रैल कर दी गई। यानी कि आपकी जो थी पहले 10 मार्च थी, 10 मार्च को हटा करके 7 अप्रैल लास्ट डेट आप लोगों की अंतिम तिथि कर दी। परीक्षा तिथि भी इन्होंने बता दी है। आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे तो ऑफिशियल वेबसाइट पर प्यारे साथियों आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा, ये सारी चीजें आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने के लिए मिलेंगी। यहाँ देखिएगा, यहाँ पर 1 अप्रैल यानी कि 1 फरवरी 2024 से आप लोगों को फॉर्म आए थे आप लोगों के, ठीक है प्यारे साथी। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आप लोगों को बीएड का 10 फरवरी से आप लोगों के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गए थे। फिर उसके बाद आपकी जो फीस की यानी कि विदाउट लेट फीस जो दी थी इन्होंने 21 मार्च की तारीख दी थी लास्ट डेट, फिर इन्होंने 10 मार्च दी थी पहले, लेकिन उसको बढ़ा करके इन्होंने अब क्या कर दिया था, 1 से 7 अप्रैल 2024 कर दिया था लेट फीस के साथ, यहां पर बताया है। एडमिट कार्ड आपके कब जारी होंगे प्यारे वीर, 13 अप्रैल 2024 को इन्होंने एडमिट कार्ड के बारे में बता रखा है। और इसकी जो लास्ट मतलब एग्जाम की संभावित बता रखा है वो बता रखा आपका 24 अप्रैल, यानी कि आप लोगों का जो एग्जाम होने की उम्मीद है वो आप लोगों का एग्जाम 24 अप्रैल को होने की पूरी पूरी उम्मीद। इसके लिए RWA क्या करेगा आप लोगों के लिए, चिंता ना करें, आप लोगों की पूरी सहायता हम लोग करने वाले हैं। उससे पहले देखिएगा, ये आप लोगों के लिए प्यारे बच्चों इस तरीके से एक नोटिस जारी हुआ था, अखबार में कटिंग भी आई थी, मैं इस पर एक कंप्लीट वीडियो भी बना चुका हूं इससे पहले, लेकिन फिर से आप लोगों को बता दूं, ये जो है बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी यानी कि विश्वविद्यालय बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी जो है, इसमें प्यारे वीर आपको यानी कि बीएड की परीक्षा कराने का दूसरी बार मौका मिला है।
पहले जो कराया था 2020 और 21 का जो एग्जाम कराया था वो लखनऊ की यूनिवर्सिटी ने, लखनऊ विश्वविद्यालय ने कराया था, उसके ऊपर था इसका जिम्मा बीएड का कराने का। लेकिन इस बार फिर से दोबारा से देखो यहां दिया है, लगातार परीक्षा का जिम्मा मिलने वाला दूसरा विश्वविद्यालय वीयू अर्थात बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी है, लगातार दूसरी बार परीक्षा का जिम्मा। आगे दिया है कि बीएड प्रवेश परीक्षा का जिम्मा मिलने वाला बीयू बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी दूसरा विश्वविद्यालय बन गया है। कुल सचिव ने बताया कि इससे पहले लखनऊ विश्वविद्यालय ने लगातार 2020 और 2021 में ये परीक्षा कराई थी। मैंने अभी अभी बताया आपको कि लखनऊ विश्वविद्यालय ने इस परीक्षा को कराया था पहले। अब देखिएगा, मैंने आपके सामने डेट लिखी है। आवेदन करने की तिथि जो थी आप लोगों की वो 10 फरवरी थी। अंतिम तिथि पहले इसकी 10 मार्च थी, यहां दे रखा है देखो अंतिम तिथि यहां पर दे रखा वेबसाइट पर बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी पर छात्र छात्राएं 10 मार्च तक आवेदन कर सकेंगे, यानी कि 10 मार्च तक आप लोग आवेदन कर सकोगे। उसके बाद इन्होंने बताया कि 20 से 25 अप्रैल तक बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी प्रवेश परीक्षा कराएगा, यानी कि जो आप लोगों की परीक्षा है उसको बताया गया है। फिर इस, इन्होंने ऑफिशियल वेबसाइट पर बढ़ा करके इसको 7 अप्रैल कर दिया था, 1 से 7 अप्रैल, क्योंकि मैंने बताया आपको अभी अभी बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी ने एक लेटर जारी किया था आवेदन कम होने के कारण, तो उनको बढ़ाया गया प्यारे वीर 7 अप्रैल कर दिया। परीक्षा की जो तिथि है अभी आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पर मैंने आपको दिखाई 24 अप्रैल। रिजल्ट कब तक आएगा? 25 से 30 मई तक इसके रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना, 25 से 30 मई तक। यहां दिया है देखिएगा, ये रहा, ये दिया है 25 से 30 मई तक, 25 से 30 मई तक परीक्षा परिणाम जारी कर दिया जाएगा। फिर उसके बाद 1 से 25 जून तक, 1 से 25 जून तक आप लोगों की काउंसलिंग लेटर यानी कि काउंसलिंग कराई जाएगी। ये सारी चीजें इन्होंने पहले ही डिफाइन कर दी है आप लोगों के लिए। आगे अब हम इसकी तैयारी कैसे करें, अब ये समझ लीजिएगा। आज आपकी जो तारीख है वो 18 मार्च है। आप लोगों की जो परीक्षा होने वाली है वो होने वाली है 24 अप्रैल को। अभी आपके पास काफी समय है, ठीक। उसके लिए प्यारे साथी अब इसमें आने वाला क्या क्या है भैया ये तो बता दो। देखो इसके अंदर आने वाला क्या क्या है। सबसे पहली बात तो इसमें आपको एक बात का विशेष नोट करना है, क्या है, एक तिहाई की प्यारे बच्चों इसमें निगेटिव मार्किंग रहती है, यानी कि एक तिहाई, एक बटा तीन की इसमें निगेटिव मार्किंग आप लोगों की रहती है। क्या क्या आता है इसमें, प्रश्न पत्र दो होते हैं, दो प्रश्न पत्र होते हैं आप लोगों के।
पहले वाले पार्ट में आप लोगों को समय रहता है तीन घंटे और 400 अंक टोटल ओवरऑल 400 अंक का होता है। प्रश्न पत्र प्रथम प्रश्न पत्र को मिलाकर के और द्वितीय प्रश्न पत्र को भी मिलाकर के, दोनों को मिलाकर के ये पूरा 400 नंबर, अर्थात पार्ट ए पहला प्रथम प्रश्न पत्र जो होगा वो 200 मार्क्स का होगा और दूसरा वाला जो होगा वो भी 200 मार्क्स का ही होगा, अर्थात 100 प्रश्न पहले वाले में मिलेंगे, 100 ही प्रश्न दूसरे वाले में आप लोगों को मिलने वाले। देखिएगा यहां पर 50-50 करके, तो प्रथम प्रश्न पत्र में हमको क्या मिलेगा? सामान्य ज्ञान मिलेगा, अर्थात जनरल नॉलेज। 50 प्रश्नों की इसकी संख्या है और 100 मार्क्स, 100 अंक इसके हैं, कुल अंक यहां देखिए। फिर उसके बाद भाषा, सामान्य ज्ञान के साथ यानी कि जीके के साथ हम लोगों को भाषा मिलेगी, हिंदी या फिर इंग्लिश, इन दोनों में से जो हम लोगों ने भरी है उसका चयन करना है, वो आप लोगों के पेपर में आएगी। 50 प्रश्न हिंदी के आएंगे और 100 मार्क्स के होंगे, दो कुल मिलाकर के 200 अंक। समय रहेगा आपका तीन घंटे का। समय कितना रहेगा दोस्त? तीन घंटे का। यह है आपका प्रथम प्रश्न पत्र की बात। आगे आती है द्वितीय प्रश्न पत्र। तो द्वितीय प्रश्न पत्र में क्या होगा? आपको रीजनिंग, अर्थात ये दिया है द्वितीय प्रश्न पत्र, यहां पर दिया है सामान्य अभिरुचि परीक्षण, जर्नल एप्टीट्यूड टेस्ट, अर्थात रीजनिंग आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी। इसमें प्यारे साथी आपको 50 प्रश्नों की संख्या देखने के लिए मिलेगी, 50 प्रश्नों की संख्या इसमें देखने के लिए मिलेगी और अंक रहेंगे आपके 100। फिर विषय योग्यता आती, ये विषय योग्यता का कारण क्या होता, ये क्या है भाई? विषय योग्यता का कारण ये है, मतलब ये है कि अगर आप लोगों ने बीए किया अर्थात आर्ट साइड से पढ़ाई की, तो आप लोग एसएसटी को भरोगे, यानी कि आप एसएसटी, आपके एग्जाम में एसएसटी आने वाली है, यानी कि जीके, जीएस और एसएसटी एक ही है, बहुत सारी चीज आने वाली है। अगर आप लोगों ने साइंस साइड से तैयारी की, साइंस साइड से आप लोग पढ़े हो, बीएससी वगैरह की है, तो आप लोगों को प्यारे वीर इसमें साइंस साइड में आपको दो पोर्शन देखने के लिए मिलेंगे, एक तो साइंस का और एक आप लोगों को मैथ मिलेगा। यहां देखिएगा इसमें बताया है, इसमें 50 अंक होंगे, किसके प्यारे वीर? 50 ही मिलेंगे। एक कला वर्ग आप लोगों को आर्ट साइड वालों को मिलेगा और विज्ञान वर्ग मिलेगा आपको साइंस साइड वालों को। इसमें भी प्रश्न कितने होंगे? 50, 50 ये हो गए, 50 ये हो गए, कुल मिलाकर के 200 प्रश्न हो गए और 200 अंक के हो गए, यानी कि 50 एक प्रश्न जो होगा, यानी कुल मिलाकर के यहां देखिएगा एक 50 का है, अंक 100 होंगे और दूसरे भी प्रश्न कितने होंगे जो विषयवार बताया मैंने आप लोगों को विषय योग्यता वाला। हाँ ये है कि हम लोग जो तैयारी कराएंगे बस केवल किसकी तरह तैयारी कर रहे हैं, कला वर्ग की कर सकते हैं और विज्ञान वर्ग की, लेकिन प्यारे वीर आप लोगों को वाणिज्य और कृषि की इन दोनों की तैयारी नहीं करा पाएंगे।
केवल और केवल दो की तैयारी हम करा पाए। दूसरी बात आती है, 50 अंक इसके होंगे और 50 प्रश्न ये होंगे और 100 अंक का होगा, कुल मिलाकर के 200 अंक, 200 200, अर्थात कुल आपका 400 नंबर का पेपर है। 1/3 की मेरे दोस्त निगेटिव मार्किंग है, 3 घंटे दोनों पेपरों में समय है। तो आप लोगों के पास अभी बहुत समय, तो आप अभी से ही तैयारी में जुट जाइए। इसके लिए हम तैयारी कैसे करें? देखो वीर, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, हम लोगों ने पहले जो बैच एक चलाया था, एंट्री बैच के नाम से हम लोगों ने एक बैच चलाया था, ये काफी कारगर रहा। काफी बच्चों ने इस बैच से पढ़ करके सरकारी सीट हासिल की है, रैंक के अनुसार। रैंक भी उन लोगों को बहुत अच्छी मिली है और वे सरकारी सीट पर फ्री में ही फ्री में ही बीएड कर रहे हैं, ऐसा समझ लीजिए, फ्री में ही बीएड कर रहे हैं, मात्र दस। अगर आप प्राइवेट कॉलेज से बीएड करते हैं तो आपका लगभग लगभग एक लाख रुपया लगेगा, लगभग लगभग एक लाख रुपया लग जाएगा। और अगर आप इस एंट्रेंस को पास करके एक रैंक ला करके, अच्छी रैंक ला करके अपने परीक्षा में पास करके सीट हासिल करोगे तो आपका लगभग दस हजार रुपए में ही आप लोगों का बीएड फर्स्ट सेमेस्टर का दस दूसरे सेमेस्टर में लगेंगे, पूरा हो जाएगा, अर्थात बीस हजार में ही आप लोगों का पूरा हो जाएगा। अगर आप फिर आप इसमें स्कॉलरशिप भी आ जाएगी, स्कॉलरशिप भी आ जाती है यदि कोई गवर्नमेंट किसी के परिजन सदस्य नहीं है तो, प्राइवेट है, कृषि किसान है तब। तो इसमें प्यारे बच्चों एंट्री बैच के नाम से हम लोगों ने बैच बताया था, बनाया, मतलब पढ़ाया था 2023 में। सब्जेक्ट सेम पढ़ाए हैं, मैंने बताया कला वर्ग और विज्ञान वर्ग, इन दोनों की तैयारी करा सकते हैं, वाणिज्य और कृषि की नहीं करा सकते। दोस्त इसमें बीओडी बैच हम लोगों ने दिया, कोर्स में खास एक तो खास जो है आप लोगों की एक तो रिकॉर्डेड क्लास हमने दी है, क्लास नोट्स पीडीएफ आप लोगों को साथ में मिलेंगे क्लास के साथ ही, और मॉक टेस्ट आप लोगों के लिए तैयार किया जा रहा। इस बार आप लोगों को मॉक टेस्ट भी मिलेगा इसमें। एक्सपीरियंस टीचर बिल्कुल एकदम भाई कराया है और बच्चों ने सीट भी हासिल की है। और ये पहले जो था प्यारे वीरों, ये पहले जो था ये था चार सौ निन्यानवे का, लेकिन अब जो है प्यारे वीरों ये तीन सौ निन्यानवे रुपए में बीओडी बैच आप लोगों के लिए दिया गया है। दूसरी बात अगर मैं कह दूं तो इसके बाद अगर आप इससे नहीं पढ़ना चाहते तो हाँ, इसको परचेज कैसे करेंगे, तो परचेज करने के लिए आप लोग कुछ इस तरीके से फॉलो कर सकते हैं। रोजगार विद अंकित एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, उसके बाद आप लोग पेड क्लास में जाकर के इस तरीके से फिर आप बैच को ऑल कोर्सेज में जा करके बैच को देखेंगे, अपना जो सा बैच लेना है आप उसको लेकर के फिर बाद में अपना पेड कर देंगे, आपका बैच ओपन हो जाएगा। दूसरी बात, यदि आप पेड कोर्स से नहीं पढ़ना चाहते तो फिर आप लोगों के लिए क्या है, तो फिर हम कैसे पढ़ें? सर हम कुछ बच्चों का ये कहना कि सर हम फ्री में पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोगों के लिए कुछ करो, बहुत सारे बच्चों की डिमांड है। देखो अभी कमेंट्स में चल रहे हैं कि सर प्रैक्टिस सेट चलवा दीजिए, प्रैक्टिस सेट चलवा दीजिए। तो प्यारे दोस्त चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप लोगों के लिए टाइम टेबल आपके सामने है और ये है RWA का जो गिफ्ट है आप लोगों के लिए। ये है प्यारे दोस्त आप लोगों का गिफ्ट और ये स्टार्ट होगा आपका 21 मार्च से, अर्थात 21 मार्च से आप लोगों के प्रैक्टिस सेट स्टार्ट होने वाले हैं। 21 मार्च से यूट्यूब पर मेरे दोस्त आप लोगों के ये प्रैक्टिस सेट स्टार्ट होने वाले हैं, जिसका समय आप लोग देख पा रहे होंगे सामने आप लोगों के है। देखो हिंदी जो चलेगी आप लोगों की वो प्यारे दोस्त सुबह 8 बजे से चलेगी। 50 प्रश्न हिंदी के रहेंगे इसमें, 50 प्रश्न इसमें हिंदी के रहेंगे। आगे आती है बात मैथ्स की मैं करूं तो मैथ्स आप लोगों का 9 बजे से चलेगा। आकाश सर आप लोगों को मैथ करा रहे होंगे। जीएस या एसएसटी की बात अगर मैं करूं, 8 साइड वाले जो पढ़ेंगे वो केवल ये वाली क्लास पढ़ेंगे। ये प्यारे दोस्त 10 बजे से आप लोगों की क्लास चलेगी और जिसने भाषा के चयन में इंग्लिश भरी है वो आप इंग्लिश की क्लास 1 बजे से ले सकते हो और जिसने भाषा के चयन में हिंदी की क्लास भरी, हिंदी भरी है वो प्यारे दोस्त आप 8 बजे से उसकी क्लास ले सकते हो सुबह। दूसरी बात अगर मैं करूं रीजनिंग की तो प्यारे दोस्त 2 बजे से आप लोगों की रीजनिंग चल रही होगी और 5 बजे शाम के साइंस आप लोगों का चल रहा होगा। तो दोस्त ये है क्लासेस स्टार्ट फ्रॉम 21 मार्च, यानी कि 21 मार्च से आप लोगों की ये क्लास स्टार्ट होने जा रही है। तो सभी साथी इन क्लासों से अवश्य जुड़े और एक बात ध्यान रखना, ऐसा नहीं कि हम पेड कोर्स से पढ़कर के सिलेक्शन ले सकते हैं, हम फ्री में भी पढ़ करके सिलेक्शन ले सकते हैं, एक सीट अपनी पक्की कर सकते हैं। तो प्यारे दोस्त जुट जाइए हमारे साथ, 21 मार्च से हम लोग आप लोगों के लिए रेडी हैं। तो सभी मेरे प्यारे साथी जुड़ेंगे इन क्लासों से। यही सूचना और यही RWO का गिफ्ट था जो आप लोगों को बताना था। तो सभी साथी एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। बिल्कुल एकदम बेहतरीन तरीके से हम लोगों के साथ जुड़ें और अपने भविष्य को उज्जवल बनाएं। नमस्कार, धन्यवाद।